जय माता दी। चाहे आप स्पिरिचुअल जर्नी में हो, चाहे आप spiritual connection में हो, ठीक है, आपके लाइफ में इतनी सारी चीज़ें वन बाय वन होती है कि आप, आपके लिए यहाँ पे मार्गदर्शन आता है, सच्चाई का सामना कीजिए, आप भ्रम से बाहर निकलिए। लेकिन बार बार क्या होता है कि हम बहुत ज़्यादा भ्रमित होते हैं, आप में से बहुत लोग भी बहुत भ्रमित होते हैं, कौन हमारे कार्मिक हैं, कौन हमारे सोल कनेक्शन में है। देखिए, इन सब से ऊपर आप ये कीजिए, पूरी तरीके से मैं खुद का अनुभव आपको बता रही हूँ। यहाँ पर थोड़ा डिस्टर्ब इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर गाड़ी आती जाती है, तो आप उसे इग्नोर कीजिए। आप सबसे पहले जिनको भी दिल से आप इष्ट देव जी, गुरुदेव जी मानते हैं, आप उनके शरण में रहिए, पूरी तरीके से शरण में रहिए और ये बार बार सोचना बंद कर दीजिए कि उनका कॉल नहीं आया, उनको ब्लॉक कर दिए। अगर आप मैरिड हैं तो भी बैलेंस क्यों नहीं हुआ है। देखिए, अगर आप spiritual connection में हैं, आप किसी भी प्रकार से सोल कनेक्शन में हैं, तो आप एक दूसरे के लिए ही हैं। आपने जब आप आए थे तो आप कहीं ना कहीं एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आप आए थे कि इतने कार्मिक स्थिति को, इतनी निगेटिविटी को आप हील करने के बाद आप दोनों एक साथ मिलकर कोई कार्य करेंगे, ठीक है। कुछ लोगों के लिए ऐसा है, कुछ लोगों के लिए है कि दोनों अपना अपना कार्य करेंगे। यहाँ पर दो तरह की जो है एनर्जी यहाँ पर आ सकती है, लेकिन ये तो कंफर्म है कि अगर वो आपके सोल कनेक्शन है, अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, तो ये सारी चीज़ें रिपीटेशन यदि आपके लाइफ में बार बार हो रहा है, कोई ऐसे पर्सन बार बार आपके लाइफ में आ रहे हैं, कोई ऐसी स्थिति बार बार कार्मिक स्थिति आ रही, तो आप थोड़ा थोड़ा अपने तरफ ध्यान दीजिए, आप मेडिटेशन कीजिए, पूरी तरीके से आप मार्गदर्शन लीजिए, किसी भी स्पिरिचुअल पर्सन से लीजिए मार्गदर्शन। अगर आपको लगता है कि आप पूरी तरीके से डिवाइन जी पर ट्रस्ट करते हैं और पूरी तरीके से समर्पण करते हैं, एक बात याद रखिए, जिस दिन आप let go करना सीख गए, ठीक है, let go किसी भी प्रकार का है, चाहे पास्ट के आपकी जो कार्मिक स्थिति चल रही है बार बार, जैसे साईं बाबा जी का एक कार्ड है ना कि टालना, अपने दुख दर्द की चिंता या उसे ज़्यादा बताएं नहीं, क्योंकि वो चीज़ें क्या होती है, रिपीटेशन में होती है। तो आपको बहुत ही शांत मन से आपको ध्यान योग मेडिटेशन करना है, अपना इनर वर्क जो है वो फॉलो करना है, पूरी तरीके से अपने डिवाइन जी के शरण में रहना है। और यदि आपको ऐसा लगता है कि बार बार कोई ऐसा व्यक्ति है या ऐसी स्थिति है जो आपको परेशान करती है, उसको पूरी तरीके से छोड़ना है, let go करना है। अगर आप उसे छोड़ नहीं सकते, कोई ऐसी स्थिति है, तो अपने माइंड से उसे हटा दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जब आप स्टार्टिंग करते हैं ना, तो आपके लाइफ में ऐसे ऐसे लोग आते हैं, क्योंकि आप उस एनर्जी में रहते हैं, आप लोअर वाइब्रेशन में रहते हैं, तो इतने सारे ग्रुप, इतने सारे ऐसे लोग आते हैं, एक ग्रुप आता है आपके लाइफ में जिनमें से बहुत लोग जो आपके कार्मिक कनेक्शन होते हैं, पास्ट के जो कर्मा हील करना रहता है। आप लोग हमेशा ये कहते हैं, लेकिन मैं यही कहूँगी कि सोल कनेक्शन में अगर आप हैं, स्पिरिचुअल जर्नी में अगर आप हैं, तो सबसे पहले आपको अपना कर्मा हील करना है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके बहुत सारे कार्मिक बैगेज हैं और वो हील नहीं हो पा रहे हैं, तो एक ही चीज़ कीजिए, अपने इष्ट देव जी के शरण में रहिए, श्री गुरुदेव जी के शरण में रहिए, श्री हनुमान जी के शरण में रहिए, साईं बाबा जी के शरण में रहिए, जिनको भी आप मानते हैं गुरुदेव जी, उनकी शरण में रहिए। आपके लाइफ में वन बाय वन मिरेकल होगा और वन बाय वन जो है आपके लाइफ से और आपके पार्टनर के लाइफ से जो भी टॉक्सिक लोग हैं, जो भी कार्मिक स्थिति है, जो भी निगेटिविटी है, इतने अच्छे तरीके से हील होगी। देखिए यहाँ पर जैसे कि हम कहते हैं ना कि अमावस्या के समय, पूर्णिमा के समय, वो तब तक ही होता है जब आप बैलेंस नहीं होते हैं। जैसे ही आप बैलेंस हो जाते हैं, आप अपना इनर वर्क करते हैं, आप अपना सोल पर्पस करते हैं, आपके पार्टनर अपना सोल पर्पस करते हैं, तो आप दोनों बहुत उच्च स्तर पर जाते हैं, ठीक है। किसी भी प्रकार से आप इतना मतलब एक पीस ऑफ माइंड आप क्रिएट करते हैं, आप एक हैप्पी फैमिली, अगर आप मैरिड हैं तो आपकी फैमिली इतनी हैप्पी हो जाती है। देखिए यहाँ पर जो स्थिति आती है ना, वो इसी वजह से आती है क्योंकि आप लोग एक सोल कनेक्शन में रहते हैं। कोई भी व्यक्ति आपको देखते हैं तो यही सोचते हैं कि इनके इनके जैसे हमारा रिश्ता क्यों नहीं है। लेकिन आप ये देखिए, बचपन से आप दोनों मिलाकर देखिएगा, अगर आप spiritual connection में है तो भी, अगर आप सोल कनेक्शन में है तो भी, बहुत सी ऐसी समानताएं आपको आपके और आपके पार्टनर के लाइफ में मिलेगी आगे पीछे, ठीक है। मैं इसके लिए बड़ी वीडियो लेकर जरूर आऊँगी। बस इतना ही कहूँगी कि आप इनर वर्क कीजिए, पूरी तरीके से डिवाइन जी की ब्लेसिंग में रहिए, भ्रम से दूर रहिए। किसी भी प्रकार के भ्रम से दूर रहना ही आपके लिए आगे बढ़ना है। यहाँ पर आप भ्रम से जब दूर होंगे तभी आपको सच्चाई का सामना होगा। तो उम्मीद है आपको मार्गदर्शन प्राप्त हुआ हो और लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कीजिए आप। टेक केयर। ओम साई राम।